नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel law SPJEET में। आज हम आपको इस वीडियो में police constable बनने की पूरी प्रक्रिया बताएंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे police constable बनने के लिए क्या योग्यता चाहिए, police constable बनने के लिए Age limit कितना होना चाहिए, police constable बनने के लिए एग्जाम का पैटर्न क्या होता है, police constable बनने के लिए Physical test में क्या होता है और लास्ट में police constable की salary क्या होती है। सबसे पहले देखते हैं कि police constable बनने के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या चाहिए। police constable बनने के लिए अभ्यर्थी को किसी भी विषय से बारहवीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। राजस्थान राज्य में police constable बनने के लिए दसवीं कक्षा उत्तीर्ण किया हुआ व्यक्ति भी आवेदन कर सकता है। इसमें अंकों की योग्यता नहीं रखी गई है, इसके कारण पासिंग मार्क्स वाले कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि police constable बनने हेतु शारीरिक योग्यता क्या चाहिए। राजस्थान राज्य में police constable बनने के लिए पुरुष अभ्यर्थियों की लंबाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर से तथा सीना बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर से और फुलाकर छियासी सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। एस सी एस टी अभ्यर्थियों को लंबाई व सीने में पाँच सेंटीमीटर की छूट मिलती है। महिला अभ्यर्थियों के लिए लंबाई एक सौ बावन सेंटीमीटर से तथा वजन सैंतालीस पॉइंट पाँच किलोग्राम से कम नहीं होना चाहिए। अब हम police constable बनने के लिए उम्र सीमा देखते हैं। कांस्टेबल बनने के लिए आपकी उम्र सीमा 18 वर्ष से 23 वर्ष के मध्य होनी जरूरी है, तभी आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही नियमानुसार S C, S T, O B C आदि वर्गों को उम्र में छूट देने का प्रावधान भी होता है। अब हम आपको police constable बनने की प्रक्रिया के बारे में बता रहे हैं। police constable बनने के लिए अभ्यर्थियों को विभिन्न चरणों से गुजरना पड़ता है, जिसमें पहला चरण है आवेदन प्रक्रिया। police constable भर्ती के लिए आवेदक को ऑफलाइन या ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करना होता है। आवेदन की जानकारी विभाग द्वारा प्रकाशित होने वाले विज्ञापन के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद अगला चरण होता है लिखित परीक्षा। आवेदन भरने के बाद आपका ये पहला चरण होगा। इसमें सबसे पहले आपसे लिखित परीक्षा ली जाएगी, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप की होती है और ओएमआर सीट पर ली जाती है। राजस्थान राज्य में police constable की लिखित परीक्षा कुल पचहत्तर अंकों की होती है, जिसमें वस्तुनिष्ठ डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं तथा समयावधि दो घंटे की होती है। प्रत्येक प्रश्न जीरो पॉइंट फाइव अंक का होता है। गलत उत्तर देने पर प्रश्न के लिए निर्धारित अंक का पच्चीस प्रतिशत अंक काटा जाएगा। इस लिखित परीक्षा उत्तीर्ण होने वाले अभ्यर्थियों को अग्रिम चरण अर्थात Physical test के लिए बुलाया जाता है। अब हम अगले चरण Physical test के बारे में जानते हैं। police constable लिखित परीक्षा में सफल हुए अभ्यर्थियों को शारीरिक परीक्षा के लिए बुलाया जाता है, जिसमें पुरुष उम्मीदवार को 25 मिनट में 5 किलोमीटर तथा महिला उम्मीदवार को 35 मिनट में 5 किलोमीटर की दौड़ करनी होती है। साथ में उम्मीदवार की लंबाई व सीने की चौड़ाई भी नापी जाती है। इसके बाद ही किसी भी उम्मीदवार को शारीरिक परीक्षा में उत्तीर्ण घोषित किया जाता है।
इसके बाद अगला चरण होता है प्रमाण पत्र सत्यापन। इस चरण में लिखित परीक्षा व Physical test में सफल घोषित हुए उम्मीदवारों के मूल प्रमाण पत्रों की जांच की जाती है। सभी प्रमाण पत्र सही पाए जाने पर आवेदक को सफल घोषित कर मेडिकल परीक्षण के लिए बुलाया जाता है। इसके बाद अगला चरण है मेडिकल परीक्षा। इस चरण के अंतर्गत अभ्यर्थी का स्वास्थ्य परीक्षण किया जाता है, जिसमें आवेदक की आंख, कान व शरीर के अन्य भागों की जांच की जाती है। इसमें आंखों का विजन सिक्स बाई सिक्स होना आवश्यक है। इसमें पूर्ण रूप से स्वस्थ पाए जाने वाले अभ्यर्थियों को सफल घोषित कर पुलिस प्रशिक्षण कैंप में ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाता है। अब हम police constable की salary देखते हैं। दोस्तों, एक कांस्टेबल का वेतनमान बावन सौ से लेकर बीस हज़ार एक सौ नब्बे तक हो सकता है, जिसमें उन्नीस सौ ग्रेड पे होता है, जिससे लगभग हर महीने चौबीस हज़ार रुपये एक कांस्टेबल का वेतनमान हो जाता है। तो दोस्तों, आज इस प्रकार हमने इस वीडियो में police constable बनने की पूरी प्रक्रिया जानी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।